ह alltid friends मैं संपता खुल करने आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Tech Talks में इस video series में मैं आपको File Handling in C++ explain कर रही हूँ अब तक इस video series में मैंने आपको explain किया है Introduction to File Handling, Opening Bode of Files in C++ उसके बाद मैंने Primitive Operations explain किया है जिस पे मैंने cover किया है, file हम कैसे open कर सकते है, अगर exist नहीं है तो create कैसे कर सकते है, close कैसे करना है, read operation कैसे करना है, और write operation कैसे करना है, ये सारी चीज़े अब तक मैंने explain की है, अभी इसके बाद, जैसे कि हमें पता है, reading और writing operation हमें perform करना है, पर उसके लिए हमें कुछ और, file, position, position pointer functions की जरुरत होती है और हम उसे क्या बोल सकते है file pointer position functions जो की हमें file pointer का position एक तो बताने वाले है नहीं तो हम उसको set करने वाले हैं तो ये सारी चीज़े हम c++ में कैसे करने वाले है ये इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ सबसे पहले मैं आप सबको एक request कर रही हूँ कि अब तक अगर आपने मेरे चानल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चानल को subscribe कीजिए bell ringing रखिए क्योंकि ringing bell आपको नए videos के notification देता रहेगा आप अपके friends के साथ भी video share करना ना भूलिए video को like करना ना भूलिए और comments देना भी ना भूलिए तो चलो सबसे पहले हम start करते हैं कि कौन-कौन से primitive operations होते हैं अगर आपको इसके बारे में पता नहीं है तो मैं यहाँ पे आपको shortcut link provide कर रही हूँ जो कि आपको primitive operations on files के बारे में बताएगा मेरा इसके पहले वाला video यहाँ पर इन short में आपको बता देती हूँ कि कौन-कौन से primitive operation होते हैं तो सबसे पहले हमें file open करनी होते हैं अगर file exist है तो अगर हमारा file exist नहीं है तो हमें file create करना पड़ेगा उसके बार हम वो file use कर सकते हैं तो open करने के बार हम उसका क्या-क्या use कर सकते हैं तो हम reading के लिए उसका use कर सकते हैं हम writing के लिए उसका use कर सकते हैं अभी हमारा file का use होने के बार हम क्या करना है तो हमें हमारा file close कर देना है तो ये सारे हो गए आपके primitive operations तो ये primitive operations आपको perform करते time आपको जिस चीजों की जरूरत है वो होते है file pointers and different functions तो सबसे पहले देखते हम file pointer क्या होता है तो file pointer जो है वो track रखता है आपके current cursor position का आपके जो file अभी open है अभी आपने reading purpose के लिए writing purpose के लिए किसी और functionality के लिए आपने अगर use की है open की है तो उस file में currently position cursor का position क्या है उसका track रखता है ये file pointer तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि file pointer क्या होता है कि जो हमें useful है उसका track रखने के लिए जहां तक की cursor की position का सवाल है और अभी अगली चीज जो है important चीज है वो है file position functions अभी ये functions क्या होते है तो ये सारे जो functions होते हैं वो कौन-कौन से मैं अगले slide में आपको बतान आपने वाली हो फिलहाल आप ये जानलो कि ये सारे functions हमें क्या करते हैं तो हमें ये useful होते है जहां तक की हमें cursor की position सेट करनी है या cursor की position हमें get करनी है और हमें पता होना चाहिए कि अभी करसर कौन सी position पे है तो ये सारी चीजों के लिए हमें ये file position functions useful होते हैं तो आगीली साइड में आपको मैं ये file position functions explain करने वाली हूँ तो चलो देखते हैं कि वो जो functions है वो reposition करते हैं file pointer वो कौन कौन से हैं सबसे पहले अभी आप अगर देख सकते हो यहाँ पर तो तो यहाँ पर मैंने ट्री ड्रॉ किया है जिस पर मैं आपको एक्स्प्लेंग कर रही हूँ कि फाइल पॉइंटर री पोजीशन निग अगर मुझे फाइल पॉइंटर का पोजीशन सेट करना है उसको हम बोलते हैं सिख करना है current file जो अभी open है तो उसके साथ हम कौन-कौन से operation perform कर सकते हैं तो हम कर सकते है reading operation और हम कर सकते है writing operation तो reading operation तो हमारा हो गया input operation इसका मतलब है कि हम जो function यूज़ करने वाले है pointer position set करने के लिए जो की specifically reading operation के लिए यूज़ होगा वो होगा सिख g function g stands for get, get is nothing but input और reading जो है हमारा वो input operation है वही अगर हमें writing करना है, writing मतलब है output operation तो उसके लिए हम use करेंगे sik p function, p stands for put, put is nothing but output, so output is nothing but writing so ये दोनों function जो है, वो हमें क्या करने के लिए मदद करेंगे, हमें position cursor का position set करने के लिए हमें ये मदद करेंगे तो जो file pointer है, उसका position अगर हमें set करना है reading purpose के लिए तो हमारा function हमें use करना है sik g function और अगर हमें position set करना है writing के लिए तो हमें function use करना है sik p function तो ये हो गया हमारा position set करने के लिए functions अभी मुझे अगर cursor कौन सी position पे है currently वो अगर जानना है, तो उसके लिए हमारे पास है tell function जो हमें क्या करेगा, हमें वो position tell करेगा file pointer की position, current file जो open है उस file के file pointer की position अगर हमें जाननी है, get करनी है तो system हमें वो position बता देगी system will tell us the position of the file pointer तो उसके लिए अगर मुझे reading करते time position चाहिए कि अभी कौन सी position पे cursor है, कौन सी position से ये read कर सकता है अगर ये मुझे चाहिए तो मैं function कौन से इल्स करूंगी tell g function, g stands for get which is for reading purpose so tell g function हमें use करना है, हमें जो बताएगा cursor की position read करते time और वही अगर मुझे write करते time अभी cursor कौन सी position पे है, वो जानना है तो हमें system बताएगा system will tell us the position of current cursor position, current from the current file तो हमें बताएगा कौन से function, tell p function यही सारी चीजे मैं in detail आपको next slide में भी explain कर रही हूँ फिर से एक बार मैं short में बता देती हूँ कि sick functions जो हमें use करने है, वो position set करने के लिए है tell function हमें use करने है, वो position get करने के लिए है मतलब कि system हमें बताएगा, tell कर, tell, the system will tell us the position ठीक है, तो sick function और get function दोनों भी हम writing और reading के लिए use कर सकते हैं, जिसमें से अगर हमें set position reading के लिए है तो वो हो गया sick g, अगर sick position writing के लिए है तो हो गया sick p tell functions अगर reading के लिए है, तो वो हो गया tell g और अगर tell function हमारा reading के लिए है, तो वो हो गया tell p, तो इस तरह से हम ये सारे functions use कर सकते हैं, अभी मैं यही functions आपको one by one explain करने वाली हूँ in detail, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने कुछ color code use किये है जहाँ तक की sick का सवाल है, sick क्यों use करते है, to set the position of pointer तो यह sick g function जो है, उसे हम बोलते sick gate function, gate is nothing but input input मतलब कि हम क्या कर सकते है, reading, so g जो है, वो हम use करेंगे reading के लिए अगर reading है, तो हम use करेंगे i stream class, जो की होगा input stream class क्योंकि यह जो function है, get function है, input function है, और हम वो reading के लिए यूज कर रहे है, अभी same function अगर हमें writing के लिए यूज करना है, तो वो हो गया sick p, जो की है sick put, sick is nothing but setting the position of pointer, p जो है, वो writing के लिए है तो यह हमें position write करेगा आपके writing purpose के लिए, तो यह हो गया आपका sick p function writing के लिए, जिसके लिए हम o stream class use करेंगे, अब यहाँ पे o stream class अगर मुझे use करना है, इसका मतलब यह output stream है, output मतलब हम write करेंगे writing purpose के लिए हम यह function use करेंगे, जिसके साथ हमें pointer की position set करनी है, तो यह हो गया आपका sick p function, अब यह अगले slide में मैं आपको उसका format explain करने वाली हूँ, जिसमें मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ, कि यह दोनों function हमें k से use करने है, तो सबसे पहले, यह दोनों functions जो हमें use करने है, sick g और sick p, वो access करने के लिए हम use करेंगे file pointer, क्यूंकि only file pointer हमें help करेगा यह function access करने के लिए, अभी यह दोनों function जो set करेगा cursor position for reading purpose and for writing purpose, उसके लिए हमें दो parameter parameter pass करने की ज़रूरत है, जिसमें से पहला parameter हमारा है offset, तो offset क्या होता है कि number of bytes, कितने कौनसी byte पे हमें read करना है, या write करना है, start करना है, set करना है, cursor का position उसके लिए हम offset provide करेंगे, जो कि होगा number of bytes, in terms of number of bytes और another parameter is direction, तो direction में हमें क्या करना है, तीन direction हमें provide कर सकते है, जो कि है सबसे पहला वाला beginning, दुसरा वाला है cursor, current position, sorry current position and last वाला है end, तो जो number of bytes हम यहाँ पे देंगे, वो from the beginning होगे, या current position पे होगा, या from the current position of the cursor उतने bytes हमें calculate करने है, या from end of the file से हमें उतने bytes calculate करने है, तो यह सारी चीज़े हमें useful होगी to set the position of file pointer in current open file, अभी next slide में मैं आपको example explain कर रही हो, तो यह सारी example है sick g function के लिए, जो कि हम reading purpose के लिए use करेंगे, तो सबसे पहला example है, fp is your file pointer, तो सबसे पहले हमारा example है sick g function जिसमें हम first parameter only use करेंगे, last slide पे मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गए, I'm sorry, यहाँ पे यह जो है आपका beginning, वो default होता है, अगर मैं second parameter compulsory नहीं है, अगर मैं नहीं देती हूँ, तो वो by default consider करता है कि आप beginning से ही direction दे रहे हो, पर अगर आपको current position चाहिए या end position चाहिए, तो it is mandatory to provide the direction, तो चलो देखते हैं यहाँ पे examples, so सबसे पहले example, दो example में मैंने एक ही parameter दिया है, जहां तब कि second parameter का सवाल है, वो by default start from beginning होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, zeroth byte, so वो क्या करेगा, reposition the file get pointer, क्या लिखाए मैंने यहाँ पे file get pointer, क्योंकि वो reading purpose के लिए है, g function है get, इसले file get pointer, तो वो beginning पे set हो जाएगा, so beginning मतलब zeroth position, zeroth position पे वो set हो जाएगा, तो हम यहाँ पे वो zeroth position पे set करेंगे, और beginning से zeroth position पे, अगर मुझे nth position पे set करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे offset जो है, वो end set कर लोगी, तो यह repositions the file get pointer to the nth position, कहां से वो करेगा, beginning, क्योंकि मैंने यहाँ पे second parameter नहीं दिया है, तो by default वो कहां से start करेगा, beginning, अभी आप यहाँ पे third example देख सकते हो, जिस पे मैंने iOS at the beginning यहाँ पे explicitly mention किया है, इसके ज़रूरत नहीं है, फिर भी हम वैसे कर सकते हैं, तो यह वाला function और यह वाला function दोनों function same है, जहां तब कि आपके format का सवाल है, आप उसमें यह provide कर सकते हो, direction वाला parameter और नहीं किया तो भी चलता है, तो यह दोनों का meaning यहाँ पे same है, जहां तब कि दोनों function का सवाल है, वो set करेगा end position from the beginning, यहाँ पे मैंने अगला वाला example explain किया है, यहाँ पे मैंने direction end यूज किया है, इस end में इसका मतलब है कि end position from end of the file, अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो मैं यहाँ पे explain कर रही हूँ, वो है reposition करेगा आपका file pointer from the, to the mth position from the end of the file, तो end of the file से वो m position set करेगा, जो कि होगा in reverse direction, मतलब कि end of the file से वो start करेगा और mth position पे वो set हो जाएगा, यहाँ पे मैंने position 0 दिया है, बट direction end दिया है, तो यह reposition करेगा file get pointer to the end of the file, इसका मतलब यह end से वो start करेगा, और the 0th byte from the end is nothing but the last character और last byte of your file, so is nothing but the end of the file, so in this way, you can set the position of pointers जो आपको reading purpose के लिए use करनी है, अभी आप आगे देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने सारे वही example use किया है, पर writing purpose के लिए, अगर writing के लिए है, तो आपको यह ध्यान में रखना है कि आपके function क्या हो जाएंगे, सिक P function हो जाएगे, last slide में मैंने जो सारे function use के थे, वो थे सिक G function या पर writing के लिए है तो वो हो जाएंगे, सिक P function, difference उतना है जितना कि आप जान सकते हो, last वाले functions आपको reading operation से पहले यूज़ करने है, to set the cursor position, यह सारे आपको writing से पहले यूज़ करने है, functionality सेम है, सभी things सेम है, क्योंकि बो दोनों function यूज़ करने वाले हैं, हम position set करने के लिए, file pointer का position set करने के लिए, difference बस इतना है कि पहले वाले example reading के लिए थे, अभी यह वाले example writing के लिए है, आप video pause कर सकते हो, यह सारे example आप देख सकते हो, फिर आगे जा सकते हो, तो यहाँ पे मैं assume करती हूँ कि आप लोगों को यह function समझ में आ गए है, तो अभी आगे बढ़ते हैं हम tell function के लिए, तो tell, tell function हमें क्या करता है, this function tells us the position of cursor from the current open file, so यह tell g, tell get करने के लिए, यह हमें position देगा, जिसमें से हम, यह हमें बताएगा कि current position of pointer क्या है, जो कि हम open करेंगे reading purpose के लिए, क्योंकि g है, get है और input है, और अगर input है, तो यह हमारा हो गया member iStream class का, तो यह iStream class का member हमें बताएगा current cursor का position reading purpose के लिए, और अगला वाला जो example है, वो हमें put, मतलब की output के लिए, मतलब की writing के लिए, इस लिए इस function का नाम है tell p, कि हमें writing के लिए हमें बताएगा कि हमें cursor की position क्या है, अभी write मुझे करना है, पर currently cursor की position क्या है, अगर मुझे जाननी है, तो मैं tell p function use करूंगी, तो हमें यह क्या करेगा, हमें बताएगा current position of the cursor, अभी यह writing के लिए है, इसलिए यह हमारा हो गया function from output stream class, अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, कि यह जो इसका format है, इसमें हमें कोई parameter pass नहीं करना है, क्योंकि हमें last example, SQL function में हमें position set करनी थी, cursor की, इसलिए हमने parameter pass किया था कि कौन सी position पे हमें set करना है, पर यहाँ पे हमें system बताने वाली है कि उसकी position, cursor की position क्या है, इसलिए हमें यह function return करेगा value, यह जो function है, tell g function, tell p function, यह value return करेगा, वो value क्या होगी, तो वो होगी position, उसका data type क्या होगा, वो होगा simple integer, so integer value वो return करेगा, जो कि होगा position of the cursor, currently cursor कहां पे है, वो हमें बताएगा, अभी आप आप देख सकते हो कि यह दोनों function जो है, वो file object से हम access कर सकते है, तो file object is nothing but your file pointer, जिस file में आपको यह सारी चीज़े perform करनी है, उस file का pointer आप यहाँ पे use करेंगे, reading के लिए, writing के लिए, आपको एक चीज़ धान में रखनी है, अगर g use कर रहे हैं, तो आपका file pointer, जिस file के साथ open है, वो reading purpose के लिए open होनी चाहिए, अगर p use कर रहे हो, tell p, तो यह file pointer आपका writing purpose के लिए file open होनी चाहिए, उसी file pointer को आपको यहाँ पे use करना है, तो मैं यहाँ पे assume करती हूँ कि आप लोगों को यह सारी चीज़े समझ में आ रही है, so thank you friends for listening and watching my video, अगर आपको यह आपके वीडियो मेरे अच्छे लगते हैं, तो comment देना ना भूलिए, यहाँ पे मैं आपको subscription link provide कर रही हूँ, please मेरे चैनल को subscribe कीजिए, उसके साथ साथ मैं यहाँ पे आपको मेरे इस वीडियो सेरीज का next video यहाँ पे provide कर रही हूँ, उसके साथ साथ इस वीडियो सेरीज का मैं playlist यहाँ पे आपके लिए provide कर रही हूँ, so please subscribe my channel, stay tuned with my channel Tech Talks, thank you friends,